This is Doctor Sachin Goswami and I welcome you on my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ CCS UNIVERSITY मेरठ से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खबर। ये न्यूज़ है आपके एग्ज़ाम्स को लेकर कि आपके एग्ज़ाम्स कब होने हैं, यूनिवर्सिटी ने क्या डिसाइड किया है आपके एग्ज़ाम्स को लेकर। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जो स्टूडेंट्स सेमेस्टर के रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं उनका रिज़ल्ट कब डिक्लेयर होगा। इसके साथ-साथ क्या सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स होने हैं या नहीं होने हैं, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को स्टार्ट करूंगा विलियम शेक्सपियर की फेमस लाइंस के साथ। विलियम शेक्सपियर ने एक बार कहा था साथियों, be not afraid of greatness, some are born great, some achieve greatness and others have greatness thrust upon them. दोस्तों, महानता से मत घबराओ। कुछ लोग जो होते हैं वो जन्मजात महान पैदा होते हैं, कुछ लोग महानता को प्राप्त करते हैं और जो अन्य लोग होते हैं उनके अंदर महानता छुपी हुई होती है। तो साथियों, अब आपको डिसाइड करना है कि आपकी कैटेगरी कौन सी है, आप किस श्रेणी में आते हैं। आप जन्मजात महान हैं या फिर आप महानता को प्राप्त कर रहे हैं या फिर आपके अंदर महानता छुपी हुई है, ये आपको देखना है। और दोस्तों, ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मेरे जो काफ़ी साथी हैं इस समय बहुत परेशान हैं, एग्ज़ाम्स को लेकर बहुत परेशान हैं और वो रिज़ल्ट को लेकर भी बहुत परेशान है। मैं इतना कहता हूँ दोस्तों, अगर आपने कर्म किया है, आपने अच्छा काम किया है और आपके अंदर एक जज्बा है ग्रेट बनने का, एक महान बनने का, तो आप वो महानता को हासिल करके रहोगे। जैसा कि मैंने अभी कहा, be not afraid of greatness, महानता से घबराओ नहीं कि दूसरे व्यक्ति को देखकर आप कंपेयर करो कि भाई ये तो इतना आगे पहुंच गया, या फिर सर उस यूनिवर्सिटी में तो ऐसा हो रहा है, हमारी में ऐसा क्यों नहीं हो रहा है। सब कुछ होगा, एवरीथिंग इज पॉसिबल, ठीक है ना, सब कुछ सही भी होगा साथियों। और आप अपनी मेहनत में कमी मत करो। और दूसरी बात मैंने कही, सम आर बॉर्न ग्रेट, कुछ जन्म से ही महान होते हैं। जन्म से महान का मतलब आप अपने जो आचरण है, आप अपनी जो एक कार्यशैली है उसको जन्म से ही अच्छा रखते हैं और अच्छाई की तरफ चलते हैं। और इसके अलावा आप महानता को प्राप्त करते हैं, क्योंकि दोस्तों महानता कहीं और नहीं होती, हमारे अंदर छुपी होती है और हमें बस उसको सामने लेकर आना होता है। और सामने कैसे लेकर आ सकते हैं? हम अपने डेडिकेशन से लेकर आ सकते हैं, अपने हार्ड वर्क से लेकर आ सकते हैं। तो वही चीज़ है, वही मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि दोस्तों आप ये सोचकर कि एग्ज़ाम्स होने हैं या नहीं होने हैं, ये मैं बार-बार आपसे कहता हूँ कि आप इतने कन्फ्यूज़न में मत रहिए, इतने अपने आप को जो है परेशान मत कीजिए कि एग्ज़ाम्स को लेकर। बस अपनी तैयारी में जुटे रहिए, अपनी तैयारी करते रहिए। तो दोस्तों अब मैं आपके साथ शेयर करता हूँ यूनिवर्सिटी से जुड़ी हुई एक न्यूज़ जो कि एग्ज़ाम्स को लेकर है। और दोस्तों ये जो न्यूज़ है ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर के रेफरेंसेस से न्यूज़ है, जो मैं आपको बता देता हूँ। कोरोना संक्रमण के मुकाबले को जारी, लॉकडाउन और इससे प्रभावित शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए काम तेज हो गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूनिवर्सिटी ने कमर कस ली है। शासन ने उत्तर प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों से लॉकडाउन खुलने की स्थिति में परीक्षा कराने का ब्लूप्रिंट माना है, मांगा है। तो दोस्तों, जैसे ही लॉकडाउन खुलता है और उसके बाद में यहाँ पर शासन ने मांगा है कि आप कब एग्ज़ाम्स करा रहे हैं, क्या आप यूजीसी के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग करा रहे हैं या फिर नहीं करा रहे हैं उस स्थिति में, या फिर आप बच्चों को सीधे प्रमोट कर रहे हैं। विश्वविद्यालयों को संबंध जिलों के जोन, कॉलेज में बने क्वारंटाइन सेंटर, परीक्षा केंद्रों की संभावित सूची और सात रोड मैप देना होगा। जिलेवार कॉलेजों की संख्या और केंद्रों की संख्या भी बतानी होगी। प्रदेश भर में इस वक्त सभी विश्वविद्यालयों की मुख्य परीक्षाएँ अटकी हुई हैं। प्रमुख जिले कोरोना से संक्रमित हैं। विश्वविद्यालयों पर समय से रिजल्ट जारी करते हुए नया सत्र शुरू करने का दबाव भी है। इसी क्रम में प्रमुख उच्च शिक्षा ने विश्वविद्यालयों से परीक्षा कराते हुए रिजल्ट रिजल्ट जारी करने का ब्लूप्रिंट मांगा है। प्रमुख सचिव ने विश्वविद्यालयों को फाइनल ईयर की परीक्षाएँ पहले कराने का सुझाव भी दिया है ताकि समय से रिजल्ट जारी हो सके। तो दोस्तों, इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है, जो फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स हैं उनका एग्ज़ाम पहले कराए, उनके एग्ज़ाम्स जो हैं वो पहले कराए जाएंगे। तो उनके एग्ज़ाम्स जो है हो सकता है समय सीमा से पहले भी हो जाएं, जुलाई से पहले भी उनके एग्ज़ाम्स हो सकते हैं। इस पर यूनिवर्सिटी में विचार चल रहा है। और साथियों, अब जो है यूनिवर्सिटी देखो आने की तो उम्मीद पहले की ही थी कि यूनिवर्सिटी जल्दी ही कोई डिसीज़न ले लेगी, लेकिन यूनिवर्सिटी अभी तक भी कोई डिसीज़न नहीं ले पाई है। और ऐसा नहीं है कि यूनिवर्सिटी में इस पर कार्य नहीं चल रहा है, इस पर कार्य चल रहा है, इस पर मीटिंग्स लगातार हो रही हैं, वेबिनार्स हो रही हैं, लेकिन उसके बाद भी अभी कोई फाइनल डिसीज़न निकल कर नहीं आ सका है। और वो लेकिन आने की जल्द ही उम्मीद है। जैसा कि मुझे पता चला है कि इस हफ्ते के अंदर वो न्यूज़ आ जाएगी आपके पास। लॉकडाउन खुलने की स्थिति में विश्वविद्यालयों के पास परीक्षा कराने, मूल्यांकन और रिजल्ट की क्या योजना है, ये भी उन्होंने पूछा है। अभी सामान्य नहीं है विश्वविद्यालय से संबंध जिलों के हाल। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबंध नौ जिलों का हाल अभी भी सामान्य नहीं है। मेरठ, गाजियाबाद और नोएडा में संक्रमण के सबसे ज़्यादा मामले हैं। बुलंदशहर, सहारनपुर, बागपत और शामली में भी कोरोना के नए मामले सामने आ रहे हैं। मुजफ्फरनगर और हापुड़ की स्थिति भी यही है। इन सभी जिलों में कॉलेजों को क्वारंटाइन सेंटर भी बनाया गया है। ग्रीन जोन नहीं होने तक विश्वविद्यालय परीक्षा कराने की स्थिति में नहीं है। शासन ने विश्वविद्यालयों से सेल्फ फाइनेंस कॉलेजों द्वारा शिक्षकों को दी जा रही सैलरी की रिपोर्ट भी मांगी है। हाईकोर्ट के आदेश पर विश्वविद्यालय ने हाल ही में सेल्फ फाइनेंस कॉलेजों में शिक्षकों की सैलरी तय की गई थी। तो दोस्तों, ये जो शिक्षकों की सैलरी दी गई, सैलरी जो डिसाइड की गई थी, उसका भी इन्होंने एक ब्यौरा मांगा है शासन ने यूनिवर्सिटी से कि वो कॉलेज से पता लगाए और वो उसको रिपोर्ट दे कि क्या उनको उसके अकॉर्डिंगली सैलरी दी जा रही है या नहीं दी जा रही है। ये बात भी उन्होंने कही है साथियों।
तो दोस्तों, अब इसका मैं थोड़ा सा विश्लेषण कर देता हूँ। यहाँ पर जो आप एक चीज़ देख रहे हैं, देखो यहाँ पर आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी कि जो ग्रीन जोन नहीं होने तक, जब तक ये ग्रीन जोन की स्थिति में नहीं आ जाते, तो ग्रीन जोन नहीं होने तक विश्वविद्यालय परीक्षा कराने की स्थिति में नहीं है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो विश्वविद्यालय से जुड़े हुए जो कॉलेजेस हैं और जो उनके ज़िले हैं, जब तक वो ग्रीन जोन की कंडीशन में नहीं आ जाते तब तक एग्ज़ाम्स नहीं होने। और इस स्थिति को देखा जाए तो साथियों, लगता है कि आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो यूनिवर्सिटी की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग जुलाई में ही होने के पूरे चांसेस हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो ये है। अब दूसरी बात ये कि रिज़ल्ट कब तक आएगा। जो सेमेस्टर वाले विद्यार्थियों का रिज़ल्ट अटका हुआ है साथियों, वो कुछ सब्जेक्ट के इवोल्यूशन की वजह से अटका हुआ है और जैसे ही वो कंप्लीट हो जाता है आपका रिजल्ट भी जल्दी आने के चांसेस हैं और उम्मीद है कि सात से दस दिन के अंदर आपके रिजल्ट आने के चांसेस बन रहे हैं। और इसके साथ साथ साथियों, अब जो सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स हैं उनकी ये भी एक समस्या आ रही थी कि सर एग्ज़ाम्स होने हैं या नहीं होने हैं, हमारे एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे। तो ये बात भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि जो सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स हैं अभी उस पर कोई डिसीज़न नहीं लिया गया है कि वो होने हैं या नहीं होने हैं, लेकिन यूनिवर्सिटी की कंडीशंस और कार्यशैली को देखते हुए लग रहा है कि यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स कराने के मोड में है। तो यूनिवर्सिटी सोच रही है कि जब एनुअल और ईयरली के एग्ज़ाम होंगे तो उनको भी एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराया जाए। तो यहाँ पर अभी तक जो है जो चांसेस लग रहे हैं वो आपके एग्ज़ाम्स कराने के लग रहे हैं और 70 टू 80 परसेंट चांसेस आपके एग्ज़ाम्स कराने के हैं। तो जो सेमेस्टर वाले छात्र हैं वो भी बिल्कुल राहत की सांस, चैन की सांस ना लें, वो भी अपनी तैयारी में लगे रहें, अपनी तैयारी करते रहें। ये सोचकर बैठ जाएं कि यूजीसी ने कह दिया है कि अब नहीं होंगे तो ये बात गलत है, आप अपनी तैयारी करें। अगर नहीं भी होते हैं तो कोई बात नहीं, तैयारी आपकी ख़राब नहीं जाएगी। इसके साथ साथ जो एनुअल वाले स्टूडेंट्स हैं उनके जो एग्जाम्स हैं साथियों, जैसा कि मैंने अभी बताया, जब तक ग्रीन जोन में नहीं आ जाते सभी ज़िले तब तक कोई चांसेस नहीं है। तो इंतज़ार करना होगा हमें कि ग्रीन जोन में कब आते हैं और ग्रीन जोन में आने के बाद भी आपको 15 से 20 दिन का समय दिया जा, दिया जाएगा। और इस स्थिति को देखते हुए जून के लास्ट में या फिर जुलाई में चांसेस लग रहे हैं कि तब तक एग्जाम्स हो सकते हैं, उस समय एग्जाम्स को कंडक्ट कराया जा सकता है। तो साथियों, ये थी जो न्यूज़ मैंने आपको बताई आपके एग्जाम से जुड़ी हुई। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। साथियों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है। और please do not forget to press the bell icon to get the regular updates. Please like, share and comment on video also. और दोस्तों, इसके साथ साथ competitive English, academic English, B A B Ed और बी ए एल एल बी और B A M A English, T G T P G T English की तैयारी के लिए भी इस चैनल पर जुड़े रहिए। Thank you very much.